Hello everyone, welcome back to my channel. आज इस वीडियो में मैं आपको अपने कैंपस का टूर करवाने वाली हूँ। कैंपस shahdol से 3.3 किलोमीटर दूर मेन बस स्टैंड, जो न्यू बस स्टैंड है उसे 3.3 किलोमीटर दूर हमारा कैंपस है। चांपा एक गांव है वहाँ पर। तो चलिए अब हम कैंपस में चलते हैं। हमारा कैंपस टोटल 41 एकर्स का है। कैंपस में सबसे पहले हम एंटर करते हैं तो आ जाता है हॉस्पिटल। ये जो आपको दिख रहा है ये है हॉस्पिटल बिल्डिंग। ये हॉस्पिटल बिल्डिंग में सबसे पहले जो है वो कैजुअल्टी है और ऊपर आईपीडी। ये यहाँ पर टोटल अभी 327 बेड्स हैं हमारे हॉस्पिटल में। नेक्स्ट जो आपको दिखाई दे रहा है फीवर क्लिनिक। नेक्स्ट इसके बाद आप देखिएगा ये है आउट पेशेंट डिपार्टमेंट जो 10 बजे से 2 बजे तक ओपन होता है। ओके, अब हम चलते हैं कैंपस में अंदर की तरफ। अब बहुत बड़ा कैंपस है, बहुत प्यारा कैंपस लगता है। अब हम लेंगे लेफ़्ट टर्न, लेफ़्ट टर्न लेंगे। ये जो दिखाई दे रहा है ये है लाइब्रेरी, ये आउटसाइडर लाइब्रेरी है। नेक्स्ट जो दिखाई दे रहा है ये है जिम और ये हमारा रिसेप्शन टू का एंट्रेंस है। अब हम जा रहे हैं डीन सर के ऑफिस की तरफ और रिसेप्शन वन, ये रहा डीन सर का ऑफिस का एंट्रेंस। अब हम कॉलेज के पीछे की तरफ से आगे की तरफ बढ़ेंगे और हम यहाँ से राइट टर्न लेंगे तो हमें दिखेगा कैंटीन। कैंटीन से पहले एनाटॉमी डिपार्टमेंट का बैक डोर है और कॉलेज का एक पीछे से एंट्रेंस है, वो रास्ता ये रहा। अब ये जो दिखाई दे रहा है सर्कुलर सा, ये है हमारा ऑडिटोरियम का पीछे का रास्ता। अब ये है कैंटीन। अब हम आगे चलते हैं और लेफ़्ट टर्न लेते हैं। जब हम लेफ़्ट टर्न लेंगे ये पूरा रेसिडेंशियल एरिया है। अभी ऑडिटोरियम, ये फ्रंट साइड है ऑडिटोरियम का। नेक्स्ट जो दिखाई दे रहा है ये है बॉयज़ हॉस्टल। आगे है डीन सर का घर, ये रहा आगे, ये रहा डीन सर का घर। अब हम रेसिडेंशियल एरिया की तरफ चलते हैं। यहाँ सारे डॉक्टर्स रहते हैं, नर्सिंग स्टाफ रहता है, सारा जो भी स्टाफ है वो सभी यहाँ पर रहते हैं। तो नेक्स्ट आगे चलते हैं। अब हम आगे येलो कलर की बिल्डिंग दिखाई देगी, ये इंटर्न हॉस्टल है और यहाँ पे अभी 2019 बैच की सीनियर मैम रहती हैं। इसके बाद नेक्स्ट जो हॉस्टल दिखाई दे रहा है ये तीन हॉस्टल है, इसका एक एंट्रेंस है, यहाँ पे सिर्फ अभी हम लोग रहते हैं। तो ये रहा हमारा हॉस्टल, इस बिल्डिंग में हम लोग रहते हैं। तो देखिए मैं ऑलरेडी वीडियो डाल चुकी हूँ अपने हॉस्टल का, तो आप लोग जा कर के देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूँगी। अब हम आगे चलते हैं। ये भी कॉलेज बिल्डिंग है जो सामने दिखाई दे रही है, लेफ्ट साइड कॉलेज बिल्डिंग। ये ऑडिटोरियम, ऑडिटोरियम से अब हम एक और रास्ता है, वहाँ से अब हम टर्न लेंगे। वो जो पीछे दूर येलो येलो बिल्डिंग दिखाई दे रही है ना, वो इंटर्न बॉयज़ हॉस्टल है। वहाँ पर अभी कोई भी नहीं रहता है। सामने बॉयज़ हॉस्टल है, ये ऑडिटोरियम का बैक डोर।
ये भी रेसिडेंशियल एरिया, यहाँ पे एचओडी रहते हैं सारे। और ये जो दिखाई दे रहा है ये है जेआर हॉस्टल। अब हम चल, ये सामने है गेस्ट हाउस। अब हम चलते हैं अपने हॉस्टल की तरफ। हॉस्टल टूर मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, आप देख सकते हैं मेरे वीडियो में जा कर के, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं मेंशन कर दूँगी। मुझे मेरा कैंपस बहुत प्यारा लगता है, आप लोग भी बताओ आप लोगों को campus tour कैसा लगा। Thank you so much for watching this video. Do like, share and subscribe to my channel. Bye bye.